हाँ जी भी जी सारे वीरानों पहला दा प्यार प्रिसस्त्री काल सलाव अलकुम नमस्ते और सुनों भाई कैसे हो सब कहरें से अच्छी जो गलग रहां को हिंदी जे पेची ठोड़ी करने पाएगी वीडियो अप्लोड क्योंकि काफी भाईयों के मैसी जाये थे भाई हिंदी में थोड़ी वीडियो बना दिये करो कभी कभी जानकर के लिए तो आज के जो वीडियो हिंदी में है और दो तिन मैटरों के उपर है एक तो जब आदमी नया सौधी अर्ब में आता है उसको क्या-क्या साफदानिया बरतनी चाहिए जिससे के वह फसे ना कोई किसी के गलत अजय को आदमी के पास ना जाय औरже डके मेरे सांथ वह वहाए वो भी तो मैं हट में अपनी बतांगा और जो एक-दो बात है वहे हरूप और मतलोप रूख का मत्बल और यह इनसे कैसे क्या करना चाहिए काफ़ी आदमें को मेरे को मैसी जाए हम खली वली हो जाए हम कंपनी चेंज करना चाहते हैं तो क्या करें तो उन के लिए मेरी जो आज की वीडियो ए पहली बात तो मैं बता दू जब आदमी ने आता है फ्रेश सौधियर कोई भी बाई जब एरपोर्ट पे उत्रे तो उसको क्या सावधानी वतनी है देखो भाई पहली बात तो किसी भी खारजी आदमी की टैक्सी में मत बैड़ना ठीक है चाहे वह टक्सी वाला ही हो उसकी टैक्सी में भी मत बैड़ना एरपोर्ट से उत्रो जब बाहर आओगे आ आप एरपोर्ट की अपनी टैक्सि कोंसी है अरसीद वाली टैक्सीट ठीक है उसी टैक्सी में बैठना चाहे आपके 50 रेयाल लगें प्रेश की और हो घुर्ण को रहा हम आपको साथ कोई ऐसा फ्रॉड नहीं ना हो इसलिए बचे क्या करते हैं ज्यादा उतर WILहां पर पाकस्तानी हिंदी और अपने بنगलेदेश साजियर में सामया थे तो पहले मैं अपनी कहानी बता देता हूँ पि कैसे मेरे साथ दोखा हुआ हम पांच आदमी थे और कैसे हमारे साथ ठकी हो गई और हमारे जो की पैसे थे पचास सो रेल काफी आत्मियों के ऐसे चलेगे हमने क्या किया भई मैं भी एयरपोर्ट से बाहर आया मेरे साथ 5 आथमी ऑर थे तो हम unions पाकिस्टानी था जो पंजाबी था म Living пकisटान क्या दंगा था लेकिन मेरी बादशा का पंजाबी आथमी तर तो मैंने अच्छे छोड़ने हो गारी चाहते हैं ने बीश हैं अधाएlor पार्किंग में फिर ड़िए पार्किंग में अगारी ऑफर जहांसे आधमी तो अंपEZ यहांधा रहा है, भई वो बोता है मैं आपको छोड़ूंगा टेंचन मतलो मैं आपको छोट नहीं जा आगहा है तो रोड के सैड में बगल में पाकिस्तानी और सोया हुआ था। गाड़ी छोटी लेके टैक्सि टैक्सी लेकें सोया हुआ उसने पहला किया सबुद्रीरि ने बोला पैसे दो पैसे रहाएं हम बुलने जहांगा है मैं चोड़ दूगा वई भी पैसे तो तुम को मिल गे हैं पैसे तुमको ने देंगे बात करो बोलता है नहीं ऐसे करते करते जिंजाल होने लगए मैंने फोटो भी घिची उसकी गाड़ी की तो मेरे साथ काभी जगड़ा ने लग गया वह सौधी यह इनकी सब की मिली भगत होती है ठीक है वह जो पाकिस्तानी जिसने हमको बठाया और यह जो सौधी और जबकि मैंने उसकी टैक्सी का रिकॉर्ड कर लिया था नंबर भी और हम चाहते तो उसकी कंप्लियंट करते चाहे उससे पैसे वापस भी ले सकते थैं चलो हमारे मेरे 40 रियाल गए किसी के 30 गे किसी के 50 गए ऐसे करके सब के पैसे गए वह आदमी भी हमसे बहुत बत्तमीज नहीं हो रहा है भई जो रोड से हमको देख रहा था तो उसने हमको हारन दिया हम उसके पास गए हम उसको भाई प्रवलम बताई हमने बोला यह देखू आईसे इंसान है दुनिया में पड़े जो हराम का खाक हाके पड़े हुए हैं इनको जरह सबी बगवान का कोई डर नहीं तो वह पाकिस्तानी इतना अच्छा था मलपी कह नहीं सकते दुनिया में यह बराबर नहीं होती मैं बात आपक कि यह पाकिस्तानी में जो आपको कहीं पंजाबी भी खराह मिलेंगे पाकिस्तानी में खराह में हिंदी भी खराह मिलेंगे ऑर बस केर फ inaccur judging to फी और सब को फक्रें भर में फैसे मैं देएक हम कर देता हैं यह बरत ओए हम यह यहां लोग Lite जाून के एक्वादफ कर विवे आप लोग रियाद कहीं भी एरपोर्ट से बाहर उत्रें तो एरपोर्ट की टैक्सी ले और सीध काड़ के देगा ऊपको एक उसके ओपर टिक मार करेगा कि आपने कहां तक कौन से एरिया तक जाना वहां पर टिक मार करेगा उसके आगे पैसे लिखे यहां से यहां जाने तक में यह आपका 50 रियाल लेगा वह पैसे थोड़े जादे होते हैं उसमें 10-20-30 रियाल लेकिन भई उसमें डर नहीं होता है आदमी को खौब नहीं होता है कि मेरे साथ कोई गलत होगा जैसे कि जो भी आदमी फ्रेश कभी भी एरपोर्ट पे उतरे जो आपने फोन से करो अगर नंबर ओफिस वाले नंबर देते हैं पासबोड के उपर लिखे उससे बात नहीं हो रही है जहां कोई दिक्कत है तो आप वहां से अर्भी आपके इसाथ बात कर रहे तो उसको पाकिस्तानी बाहर कड़े होते हैं उनसे बोलो कि मेरे कफील है जम व सारेक के पास बही कैमरे वाला मुबाइल है एक तो टक्सी की नंबर प्लेट की फोटो खीचो और एक जिसकी टक्सी में जहां जो आदमी आपको लेने आ रहा है चाहे वो कोई भी है उसको बोलो बही मैं नया आदमी हूँ मिरको अपनी आईडी दो इकामा नंबर होता है प बढ़ा है यहाई रिए हमारे कंपनी उन Oxymation Airport की लेना ठीक है आधी और अबी बात करता हूं जो आदमी बहुत कंपनी हमें काम करने हुदिक हम क्को बहुत घटया है हम मतबएछिटे White वांगता है तो दो Update दो 20ш Bardzo जुमाना नहीं रहा यहां दोनों में जल्यारे बा satu यह का आदमी को अब बोल देता है यह आदमी में बोल देते हैं हरूप लग गया इसके उपर तो हरूप की कोई टेंचन नहीं हैं कभी भी टेंशन मतलेना जिस आदमी को पर भी हरूप है उसका बहुत यह असान परसीजर होता है कि जिस आदमी को पर हरूप लगा हुआ है गौवर्मेंट को उसको क्या करना होता है सौधी अर्ब को कि उसको पकड़ के जिल में रखो फिंगर करवाओ अमबैसी को उसकी बेजो यह आदमी हमने पकड़ा इसको इंडिया डेपोर्ट करो पास उसका और कोई भी इतना ज्यादा प्रसेस नहीं होता है कि जिसके उपर हरूप लगा हरूप का यही मतल होता है यह आदमी को पकड़ के फिंगर लेके एरपोर्ट में मलपीस की अमबैसी में के पसके रहते हैं हर हवग्त हर दिन में पता कितने घार जी आदमी चड़ाते हैं इंडिया को ऐसे जवर एकला अरौप लगा हुआ Yap केस केस क्या डालेंगे आप लोग मानोगा ऐा आपनी कमपणी से बाग गह लोग twardy काली है केस कोई बेची नहीं करते हैं ज्यादा तर क्या है कि सिंगल मालिक जो सिंगल मालिक समय किये थैं कि ह compromise में बाग जाता है ना वो थोड़ा उल्टे दिमाग के होते हैं तो जैसे कहें दो किसी को गुसा है कुछा है वो क्या कहेंगे मेरी गाड़ी की बेंटरिगें बेच दिये हैं वो चीछ चड़ाएगा वो कंप्यूटर में एक टैर बेच के गया मेरा इसके साथ पैसों का कोई लेन देन बागी था यह बाग गया मैंने वो करना इसके साथ बैठके बातचीछ करनी है वो चीछ डालेगा वो कंप्यूटर में लिखके वो हो जागा एक मतलूप अभी हम लोग तो केसी है वह हमारे लिए केसी है एक किसम का पकड़ेंगे जेल में डालेंगे अदालत में जए जाएंगे केस चलेगा फharची बोलेगा है तरीके डलेंगे कभी है रियाध वाला केस जद्दे बेजर देंगे जद्दे वाला फिर इदर रेजर बेजर देंगे किए अदमी खाख control हो जेगा केस नहीं जल्दी निफ्टेगा और केस वाला आदमी जो looking by की मे बहुत भ कर नहीं हो सकता हैं जिनका कि नहीं है पना हुआ है अगर आपका कफी लैज्य कोई कंपनी है जो की आप और आपमसे बनती चुटि ना बेज़ रही है और और बात जो नोट करना जो सौधी अर्ब की आईडिया भी पांच साल की बनती है ठीक है जी एक ही बार एक आईडिया मिलेगी आपको अभी मेरे पास आईडिया तो है मैं लेकिन दिखाँगा नहीं मेरी आईडिया जैसे वो पांच साल की है ठीक है जी पांच साल की आईडिया बनती है उसकी हर साल ह डेट उपर रहेगी पांच साल की, तो आपको क्या करना है, अगर आपका मालिक एक साल की एक बार पेमेट बरा हुआ है, बाद में इकामा भी नहीं बना रहा है, तो गौवर्मेंट की निगा में वो क्या है, भी एक किसम का बहुत गटी आदमी है, जिसने गौवर्मेंट के फौलम नहीं की है, तो गौवर्मेंट की तरफ से एक हारजी को शूट है, तो अपना कहीं पर भी तनाजल करा सकता है, कैसे, जैसे इकामा खत्म होता है, तो आप लोग जहां पर तनाजल कराना चाते हैं, जो दोस्त है, कमपनी है, उसमें फून कीजिए, आप बताओ कि काम नहीं है, एक नमबर में आदमी तनाजल करा सकता है, जिसका इकामा खत्म हो, ठीक है भी, वह कभी सभी बाईयों को नमस्कार, साथ स्रीकाल, सारे विरण, सलाम अलेकुम, जैकर वीडियो चंगी लगी हो, तो विर जी शेयर कर दे हो, तो वर्टसप नमबर में, लास्ट कोई कंपनी ना आए, जहां कोई उसको दिक्कत पड़ गई है, तो जो भी आदमी तो खारजी हो, उसको मेरा नमबर डायल करवाना, मैं अपनी तरफ से फून लगाउंगा, आप बोल देना मेरे को परशानी होगी, मैं फून लगाउंगा, आपकी जो भी परशानी होगी, म आपनी रहना से ना, जो भी होगा भी, मैं आपका करूंगा, तो टेंचन मत लेना, कोई भी खारजी आदमी आए, कहीं कभी हो, मेरे को कॉल कर लेना, मैं आपको भी एरपोर्ट से लेंगा, नहीं तो टेक्सी को बोलूँगा, मेरे पास छोड़ दो, आदमी को परशान हो र लेना ठीक है भई ओके विर्जी सारे वेरां सबसे रिगाल